सो गाइज कहीं ना कहीं वीडियो वायरल करने के लिए एक चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है वीडियो पोस्ट की टाइमिंग। अगर आप अपने वीडियो में सही से टाइटल लिख रहे हो, आप अपने वीडियो में सही से हैशटैग लगा रहे हो, आप अपने वीडियो में सही से कीवर्ड डाल रहे हो, फिर भी अगर आपका वीडियो वायरल नहीं हो रहा है तो कहीं ना कहीं आप अपने वीडियोज को गलत समय पर पोस्ट कर रहे हो, इस कारण से आपका वीडियो वायरल नहीं हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आप फेसबुक पर रील्स अपलोड करते हो तो उसको किस टाइम पे अपलोड करना चाहिए, अगर आप फेसबुक पर लॉन्ग वीडियोज अपलोड करते हो तो आपको किस टाइम पे अपलोड करना चाहिए, अगर आप अपने वीडियोज को अपलोड कर रहे हो तो उसमें कितने घंटे का फासला रखना चाहिए, कितना वीडियोज अपलोड करना चाहिए। और इस टॉपिक से रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो वो डाउट आज के इस वीडियो देखने के बाद आपका क्लियर हो जाएगा। और ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके एवरेज व्यू से कुछ व्यूज ज्यादा आएंगे। अगर आपका वीडियो में दम रहा तो भैया आज का ये वीडियो देखने के बाद मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपका वीडियो कंफर्म वायरल हो जाएगा। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि मैं आपको पूरा नॉलेज दे पाऊं और बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा पाऊं। तो वीडियो को फटाक से कर दीजिए लाइक। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस देखिए, बिल्कुल ध्यान से और बिल्कुल अच्छे से समझिएगा। देखिए, चाहे फेसबुक हो, चाहे यूट्यूब हो, चाहे इंस्टाग्राम हो, चाहे कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, वो एक सिस्टमेटिक ढंग से काम करता है। वो एक बॉट होता है, उस पर कोई आदमी नहीं बैठा होता है कि वो देखेगा कि नहीं भैया carry Techmind का वीडियो बड़ा जबरदस्त है, इसके वीडियोज को हम वायरल कर देते हैं, ये बहुत मेहनत कर रहा है। ऐसा कुछ नहीं होता है। वो एक सिस्टम होता है और उस पर एक बॉट बैठा होता है और सब चीज सिस्टमेटिक ढंग से काम करता है। अगर आप अपने वीडियोज को उसके सिस्टम में फंसाओगे तो आपका वीडियो कहीं ना कहीं कंफर्म वायरल हो जाएगा। और आप लोग ये नोटिस भी करते होगे कि भैया कोई कोई अपने वीडियोज में टाइटल भी नहीं डालता और उनका वीडियो वायरल हो जाता है, कोई कोई भैया कोई भी हैशटैग नहीं लगाता और उनका वीडियो वायरल हो जाता है, किसी किसी के वीडियोज में कुछ भी नहीं करता है, ना ही कोई क्रिएटिविटी ना ही कोई फनी, फिर भी उनके वीडियोज पे मिलियंस ऑफ लाइक जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपने वीडियोज को सही टाइम पे पोस्ट करते हैं और वो वीडियो अपने फेसबुक के सिस्टम में फंसाते हैं, इसी कारण से उनका वीडियोज वायरल हो जाता है। तो आप देखिए बिल्कुल ध्यान से और बिल्कुल डिटेल में समझिएगा। देखिए हर चीज एक सिस्टमेटिक ढंग से काम कर रहा है। तो सबसे पहले आपको ये फोकस करना है कि आप किस टाइप का रील्स बना रहे हो, ठीक है, उसी टाइप से आपको टाइमिंग अपलोड करना है, ठीक है। सबसे पहले आपको एक नीट सिलेक्ट कर लेना। अगर आप कॉमेडी बना रहे हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ अपने फेसबुक पेज पे या फिर प्रोफाइल पे, मैं यहाँ पे जो भी बता रहा हूं फेसबुक पेज वालों के लिए भी सेम ट्रिक अप्लाई करना है और फेसबुक वालों के लिए भी सेम ट्रिक अप्लाई करना है, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आप लोग अपने फेसबुक प्रोफाइल हो या पेज हो उसको आपको खिचड़ी नहीं बनाना है, ठीक है। आपको अगर आप कॉमेडी अपलोड करते हो तो भैया सिर्फ और सिर्फ कॉमेडी अपलोड करना है। अगर आप फनी वीडियो अपलोड करते हो तो भैया सिर्फ और सिर्फ फनी वीडियो अपलोड करते हो। अगर आप वॉइस ओवर की वीडियो अपलोड कर रहे हो तो भैया सिर्फ और सिर्फ वॉइस ओवर की वीडियो अपलोड करो। अगर आप फैक्ट की वीडियो अपलोड कर रहे हो, अगर आप कोई भी कैटेगरी का वीडियो अपलोड कर रहे हो तो भैया आपको केवल एक कैटेगरी सिलेक्ट करके रखना है और आपको केवल एक नीच पर वीडियो बनाना है। भैया जितने भी बड़े बड़े क्रिएटर होते हैं, बड़े बड़े यूट्यूबर होते हैं, बड़े बड़े कॉमेडी स्टार होते हैं, वो सिर्फ एक नीच पर वीडियो बनाते हैं, इससे उनका हर वीडियो वायरल होता है। तो सबसे पहले आपको अपना फेसबुक प्रोफाइल या फिर पेज के नीच को सिलेक्ट करना है और ठीक उसी प्रकार के वीडियोज को आपको अपलोड करना है।
अब बात कर लेते हैं कि भैया हमको एक दिन में कितने वीडियोज अपलोड करना चाहिए। तो अगर आप facebook पर रील्स अपलोड करते हो तो भैया कम से कम दो और ज्यादा से ज्यादा आपको तीन वीडियो पर डे अपलोड करना है। कभी भी आपको डीमोटिवेट नहीं होना। आप क्या कर रहे हो, दो चार दस वीडियो बना ले रहे हो, उसके बाद डीमोटिवेट हो जा रहे हो कि भैया मेरा सेटिंग गड़बड़ है, मेरा ये गड़बड़ है, मेरा लंथ गड़बड़ है, मेरा फंद गड़बड़ है। तो अगर आपके मन में भी कोई ऐसा डाउट है कि मेरा सेटिंग गड़बड़ है, मेरा पेज का प्रोफाइल गड़बड़ है, मेरा ये गड़बड़ है, कुछ भी गड़बड़ है, तो मेरे चैनल पे आपको पूरा डिटेल में वीडियो मिल जाएगा। तो आप जाओ, वीडियो को देखो, सही सेटिंग करो, सही डिस्क्रिप्शन लगाओ और सही से सब कुछ करो, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, दूसरा बात आपको ये अप्लाई करना है कि भैया अगर आप रील्स अपलोड कर रहे हो तो आपको पर डे डे कंसिस्टेंसी मेंटेन करना है। क्या नहीं कि आप आज अपलोड कर दिया और कल बोलोगे भैया आज बहुत तेज का बुखार है, आज नहीं अपलोड करूंगा, तो ऐसे नहीं होता है। Consistency is more than important. अगर आप कंसिस्टेंसी अपलोड नहीं करते हो तो भैया आपका वीडियो कभी वायरल नहीं होता। तो अब बात कर लेते हैं जिस कारण से आप इस वीडियोज पे आए हो, तो ठीक है। अगर आप देखिए अब किस टाइप का वीडियोज अपलोड कर रहे हैं, तो मॉर्निंग के टाइम लोग सुबह सुबह उठते हैं तो या तो वो कॉमेडी देखना पसंद करते हैं या फिर वो कोई मोटिवेशनल टाइप का वीडियो देखना पसंद करते हैं। तो भैया देखिए जैसे ही लोग उठते हैं वैसे ही वो मोबाइल उठाते हैं और अपना facebook और रील्स वाला फीचर खोलते हैं और वो वीडियोज देखना स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम लोग आठ बजे, आठ बजे के टाइम ज्यादा ऑडियंस एक्टिव रहता है, तो आपको मॉर्निंग में आठ बजे अपने वीडियोज को अपलोड करना है। देखिए आप बोलोगे भैया टाइमिंग से क्या सच में फर्क पड़ता है? जी हाँ, बिल्कुल फर्क पड़ता है। अगर आपको ये नहीं विश्वास है तो आप बारह बजे रात में वीडियो अपलोड कर दो, देखो आपका वीडियो जो है ना एवरेज से भी बिल्कुल बेकार व्यू जाएगा और वो वीडियो आपका जो है ना हजार व्यूज भी नहीं क्रॉस कर पाएगा, ठीक है। तो देखिए टाइमिंग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट अदा करता है। अगर आपके वीडियोज पे शुरुआती के दो चार घंटे में अगर आपके वीडियो पे अच्छे खासे व्यूज आ गए तो वो वीडियो आपका डेफिनेटली वायरल चला जाएगा। लेकिन अगर आप गलत टाइमिंग पे अपलोड कर रहे हो, जिस टाइमिंग पे कोई ऑडियंस ही एक्टिव नहीं है, तो भैया आपका वीडियो कभी वायरल नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए सुबह के टाइम आपको आठ बजे वीडियोज अपलोड करना है। अगर संडे के दिन आप अपलोड कर रहे हो तो आपको दस बजे वीडियो अपलोड करना है, ठीक है। हर जगह टाइमिंग अलग अलग होता है, ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। अब बात कर लेते हैं, अगर आप दोपहर में वीडियोज अपलोड कर रहे हो तो आपको दोपहर में कम से कम आपको डेढ़ से तीन बजे के बीच में वीडियो अपलोड करना है, ठीक है। कोई फिक्स टाइमिंग नहीं है डेढ़ से तीन बजे, क्योंकि लोग ऑफिस में होते हैं, लंच करते हैं, कुछ भी करते हैं, तो लंच करने के बाद या फिर कोई भी काम करने के बाद उनको ब्रेक ऑफ मिलता है, तो वो क्या करते हैं कि पांच से दस मिनट मोबाइल यूज करते हैं और उसमें वो वीडियोज देखना पसंद करते हैं। तो आप डेढ़ से तीन बजे आप अपने वीडियोज को अपलोड कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं भैया शाम में हमको किस टाइम पे वीडियो अपलोड करना चाहिए। तो देखिए शाम में आपको छह से सात के बीच में आपको वीडियोज अपलोड करना चाहिए, ठीक है, क्योंकि लोग जो है छह से सात बजे टहलने निकलते हैं, तो क्या करते हैं भैया मोबाइल सबका नेसेसरी है और मोबाइल सबका बहुत ज्यादा जरूरत है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, छह से सात बजे वीडियोज को अपलोड करना है। अब बोलोगे भैया मैं लॉन्ग वीडियो अपलोड करता हूं और पर डे एक वीडियो अपलोड करना चाहता हूं, तो मेरे लिए परफेक्ट टाइमिंग क्या होगा बता दो। तो देखिए भैया आप जिस प्रकार का कंटेंट को बना रहे हो आपको उसी टाइप का कंटेंट को अपलोड करना होगा और उसी टाइम से आपको कैटेगरी को डिसाइड करना होगा। जिस प्रकार से मैंने बता दिया, अगर आप ब्लॉगिंग वगैरह कुछ भी बना रहे हो तो आपको मॉर्निंग के टाइम नौ से दस बजे के बीच में वीडियोज को अपलोड करना है, तब आपका वीडियो ज्यादा रीच पकड़ेगा।
अगर आप कॉमेडी बना रहे हो तो ठीक है, अगर आप कॉमेडी बना रहे हो तो आपको शाम को छह से सात बजे अपने वीडियोज को अपलोड करना है, जिससे आपका वीडियो ज्यादा से ज्यादा रीच पकड़े, ठीक है। और मैं किस टाइम पे वीडियोज को अपलोड करता हूं, देखिए मैं पर डे अगर रील्स अपलोड करता हूं तो मैं पर डे दो रील्स अपलोड करता हूं, ठीक है। तो भैया नौ बजे मैं अपने रील्स को अपलोड करता हूं और एक शाम के छह बजे अपने रील्स को अपलोड करता हूं, ठीक है। तो भैया इस टाइमिंग को आप भी पकड़ सकते हो और रेगुलरिटी को मेंटेन करो। मैं आपको गारंटी देता हूं हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका वीडियो कंफर्म वायरल होगा। बस इस कैटेगरी को पकड़ के चलो और एक महीना तक भैया जान झोंक दो, जिद लगा दो कि मुझे वायरल होना है तो होना है, और पर डे अपने रील्स या फिर वीडियोज में इंप्रूवमेंट करो, क्योंकि शाम के टाइम बहुत ज्यादा ऑडियंस एक्टिव होते हैं और सुबह के टाइम बहुत ज्यादा ऑडियंस एक्टिव होते हैं। और देखिए, और सबसे इंपॉर्टेंट बात, आप लोग देखिए यहां पे बहुत ज्यादा गड़बड़ करते हो, ठीक है। गड़बड़ कहां पे करते हो कि अब बात कर लेते हैं कि भैया हमको वीडियो कितने टाइम के अंतराल पे पोस्ट करना है। तो काफी काफी लोग गलती यहां पर कर रहे हैं कि एक ही साथ दो दो रील्स अपलोड कर दे रहे हैं, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा गलती है, ऐसा बुड़वकाही मत कीजिएगा। अगर एक ही साथ आप दो वीडियो को अपलोड कर देते हो तो क्या होता है कि अगर आपका वीडियो एक वीडियो मेरे पास आ गया तो आपका एक वीडियो मैंने देख लिया, फिर दोबारा आपका वीडियो आएगा तो मैं स्लाइड कर दूंगा कि अभी तो मैंने इनकी वीडियो देखा है, ठीक है। तो आपको वीडियो अपलोड करते टाइम आपको ये ध्यान रखना है कि कम से कम तीन से चार घंटे का गैपिंग तो बिल्कुल ज्यादा जरूरी होता है। तो आप जिस भी टाइम पे वीडियोज को अपलोड करो तीन से चार घंटा का गैपिंग बना लो और रात में दस बजे के बाद वीडियोज को अपलोड मत कीजिएगा, या फिर सुबह चार बजे तीन बजे उठकर वीडियो को अपलोड मत कीजिएगा, वरना आपका वीडियो कभी वायरल नहीं होगा। मेरे बताए गए इन स्ट्रेटजी को आप फॉलो करो, आपका वीडियो डेफिनेटली वायरल होगा अगर आपके रील्स में दम रहा, अगर आपके वीडियोज में दम रहा तो। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, धन्यवाद।